हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi Chess Videos में। आज के इस वीडियो में हम दो अननोन प्लेयरों के बीच में खेली गई हुई एक काफ़ी खूबसूरत गेम देखेंगे। ये गेम 1948 में खेली गई थी, जहां पे White साइड से खेल रहे Maczynski एंड Black से खेल रहे Wilfred Henry Pratten, जहां पे विल्फ्रेड के ब्लैक पीसेस थे एंड Maczynski ने गेम की शुरुआत ई फोर से की एंड now Wilfred ने खेला E five, knight to F three, knight to C six, bishop to C four, Italian game, bishop C five and now C three. So यहाँ पे White का प्लान ये है दोस्तों कि White डी फोर करके पूरा सेंटर जो है उस पर कब्जा करना चाहता है। Black ने यहाँ पे Queen ई सेवन खेला और ये इनडायरेक्टली डी फोर को स्टॉप करता है, क्योंकि अब अगर डी फोर आ भी जाता है तो Black कैप्चर कर सकता है डी फोर पे और उसके बाद queen capture E four with check जा रहा है। सो ये पोजीशन जो है वो Black के लिए काफ़ी अच्छी हो जाती। सो Queen ई सेवन के बाद अब White ने कैसल खेला। सो कैसल का पॉइंट ये है कि अब वो डी फोर खेलना चाहते हैं। जब हम C E captures on D four खेलेंगे उसके बाद queen capture E four possible नहीं होगा, क्योंकि रुक ई वन और हमारी Queen पिन हो जाएगी। So castle and now Black ने यहाँ पे डी सिक्स खेला and now D four. So अब अगर हम कैप्चर करते हैं तो White को पूरा सेंटर मिल रहा है। सो Black ने यहाँ पे just bishop to B six खेला and now B four, bishop to G four, knight को पिन किया and now A four. So threat है ए फाइव करके बिशप को ट्रैप करना है। सो Black ने खुद ए फाइव खेला and now B five knight पे अटैक है, knight to D eight. So ये नाइट आगे चल के हाँ E six to F four से इंप्रूव हो सकती है। यहाँ पे bishop to A three White ने खेला। सो White का प्लान है पॉन कैप्चर्स ऑन ई फाइव, जिसमें पॉन पिन होगा, आप Queen से मार नहीं पाओगे क्योंकि नाइट कैप्चर्स ई फाइव भी पॉसिबल होगा। सो एफ सिक्स Black ने खेला and now rook A two, knight to E six and now D captures on E five, F captures on E five. और इस पोजीशन में White ने पहली गलती की, उन्होंने खेला Queen to D five. So उन्होंने क्या किया दोस्तों, अपना किंग वीक किया। सो वो ये चाहते हैं कि बिशप कैप्चर एफ थ्री आएगा तो Queen कैप्चर बी सेवन खेल सकते हैं, जिस केस में अगर रुक मूव होता है तो जो है पॉन कैप्चर्स ऑन एफ थ्री, उनके पास एक एक्स्ट्रा पॉन होगा, बट वो ये नहीं देख रहे कि उनके किंग की पोजीशन उससे काफ़ी वीक हो रही है। और यहाँ पे इंजन सजेस्ट कर रहा है कि Black को रुक टू डी एट खेलना चाहिए, जिस केस में से पॉन कैप्चर्स एफ थ्री और उसके बाद knight to F six. So plan ये हो सकता है लाइक नाइट जो है वो एच फाइव पे जाएगी या नाइट एफ फोर पे जा सकती है और Queen टू जी फाइव में जो है शायद गेम फिनिश भी हो सकती है। बट एनीवेज गेम में Queen captures on B seven के बाद एक्चुअली Black ने कुछ अलग ही प्लान किया है। Black ने खेला यहाँ पे Queen टू जी फाइव, उन्होंने अपने रुक का सेक्रीफाइस दे दिया। So now queen captures on eight check, king to E seven and now G three करके checkmate को सेव किया। But now knight to F four. So अब थ्रेट है knight to H three checkmate की and now rook to E one, ताकि किंग के लिए एफ वन पे जाने की जगह मिले and now queen to H five. So अब अगर आप जो है किंग एफ वन पे जाते हो then Queen एच थ्री आ रहा है, उधर जो है हमें जी टू पे मेट करनी है। सो ये थ्रेट है और इस पोजीशन में एक्चुअली White ने गलती कर दी, White ने खेला नाइट टू डी टू, जबकि दोस्तों उसी पोजीशन में बेस्ट मूव ये है कि आप जो है अपना बिशप दे दो और Black के किंग की जो है पोजीशन वीक कर दो। यहाँ पे गेम कुछ इस तरह से कंटिन्यू हो सकती है, bishop captures on D six, C captures on D six और उसके बाद queen to B seven check, king F six and now knight to D two. So हम क्या करना चाहते हैं, यहाँ पे इस बिशप को मारना चाहते हैं। एंड से आप जो है यहाँ पे Queen एच थ्री करके checkmate की कोई ट्राई करते हो, but then queen F seven check, king G five और उसके बाद जो है बिशप टू एफ वन और यहाँ पे ओके White को कोई भी दिक्कत नहीं है और White की पोजीशन कंप्लीटली विनिंग है। बट गेम में चलते हैं जहाँ पे Queen टू एच फाइव के बाद एक्चुअली White ने नाइट टू डी टू खेला and now knight to F six और एक काफ़ी पावरफुल मूव है। यहाँ पे से नाइट डी टू के बाद आप तुरंत ही खेलते हो Queen एच थ्री और आप चाहते हो कि आप जो है जी टू पर checkmate कर दो, बट ये पॉसिबल नहीं है दोस्तों, क्योंकि अब बिशप कैप्चर्स डी सिक्स काफ़ी powerful move and C captures on D six के बाद queen B seven check, king E eight and now just queen to F seven check, king D eight, now queen F eight check, king D seven and queen capture G seven with check आएगा, जिसमें जब हम अब पोन से नाइट को मारेंगे, क्योंकि उसको जो है चेक सेव करना पड़ेगा लाइक नाइट ई सेवन, और जब भी हम पोन से नाइट को मारेंगे हमारा Queen जो है वो जी टू स्क्वायर को देख रहा है। सो यहाँ पे White कंप्लीटली विनिंग है। दूसरा रुक टू जी एट आ ही नहीं रहा क्योंकि आपका बिशप उधर पड़ा हुआ है। सो ये पोजीशन जो है वो White के लिए कंप्लीटली विन हो जाती। सो इसलिए नाइट टू डी टू और उसके बाद जो है knight to F six black ने खेला और यहाँ पे Black का आइडिया जो है वो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी पावरफुल एंड यूनिक है। ऐसी checkmate जो है हमने काफ़ी कम देखी होगी, ऐसी checkmate आने वाली है। इस पोजीशन में और White ने Queen कैप्चर्स ऑन एच एट खेला। सो दोस्तों अब वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए आप किस तरह से चार मूव में checkmate कर सकते हो। रेडी दोस्तों, यहाँ पे Black ने खेला queen captures on H two check, अपनी Queen का भी सेक्रीफाइस दे दिया, king captures H two and now knight to G four check, king to G one and now knight to H three check. So यहाँ पे king F one and now knight to H two checkmate हो गई और दूसरा कोई उधर रास्ता नहीं था। सो देखा दोस्तों कितनी बढ़िया checkmate की तीन माइनर पीसेस के साथ। सो जब भी आप किंग पे अटैक करते हो तो ज़रूरी ये नहीं कि आपके पास कितने पीसेस है, ज़रूरी ये है कि आप कितने पीसेस से जो है सामने वाले के किंग पे अटैक करते हो। सो आई होप मेरा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।